Hello friends, welcome to Asian Drama Station. आज मैं एक क्यूट एंड रोमांटिक सा Filipino movie this time explain करूंगी, तो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में हम एवा एंड उसके दो बेस्टीज को बातें करते हुए देखते हैं। समर सीजन चल रहा होता है, सो एवा के बेस्टीज एंड टाउन में ऑलमोस्ट सभी लोग समर को लेकर बहुत एक्साइटेड होते हैं। बट हमारी एवा थोड़ी सी भी एक्साइटेड नहीं दिखती, क्योंकि समर सीजन के साथ एवा का लव हेट वाला रिलेशन है। उसके फैमिली में मॉम डैड एंड दीदी है। दीदी अकाउंटेंट है एंड हमारी एवा ने अपने हाई स्कूल कंप्लीट कर ली होती है। अब वो कॉलेज जाने वाली होती है। मॉम डैड घर पर फ्यूनरल पार्लर चलाते हैं, मतलब कि ये लोग डेड बॉडीज़ को फ्यूनरल के लिए प्रिपेयर करते हैं। मॉम डैड को भी पता होता है कि समर आते ही एवा दुखी आत्मा बन जाती है, अपने समर बॉय के आने का वेट करने लगती है। डिनर टेबल पर ममा पार्ट्स कहती है, बेबी पार्ट्स कब तक उसका वेट करती रहोगी, अब तो तुम कॉलेज जाने लगोगी, सब कुछ भूलकर मूव ऑन क्यों नहीं करती तुम। उसके दोनों बेस्टीज भी उसे यही बात समझाते हैं, बट फर्स्ट लव को इतनी इजीली भुलाया थोड़ी जाता है। अब इन सबको तो पूरी स्टोरी पता है, बट हम ऑडियंस को तो नहीं पता। सो स्टोरी जानने के लिए ईयर 2005 में चलते हैं, जहां हमारी छोटी एवा एक विश मांगती है। देन आंखें बंद करके आइसक्रीम पिक करती है। उसका मानना होता है अगर वो उसके पसंद की आइसक्रीम पिक करेगी तो उसकी विश पूरी होगी। उसे ऐसा करता देख सिटी से आया न्यू बॉय कॉबी हंसने लगता है। वो कहता है, what a silly thing to do, ऐसी सिली चीज़ें कौन करता है, तुम कितनी स्टूपिड लग रही हो। एवा रोने लगती है। शॉप ओनर आते भी एवा के नेबर थे, सो वो एवा को बचपन से जानते थे। वो जल्दी से बाहर आकर एवा को चुप कराने लगते हैं। कॉबी की मेड उसे सॉरी बोलने बोलती है, बट वो नहीं बोलता, बस स्माइल करता है। पार्क में कॉबी एवा के सामने शो ऑफ करता है। मेड को डर लगता है कि वो गिर जाएगा। कॉबी कहता है, मैं नहीं गिरूंगा, मैं सुपरमैन हूँ। वो एवा को देखकर विंक करता है। एवा अपने बेस्टीज से कहती है, देखा तुम लोगों ने, इसका फिर से चालू हो गया। बट देन कॉबी के हाई करते ही वो ब्लश करने लगती है। वो उसे थोड़ा थोड़ा लाइक करने लगी थी। अब फ्रेंड्स को तो एवा के मन की बात नहीं पता होती, उन्हें लगता है कि कॉबी एवा को बुली कर रहा है, सो उन्हें सबक सिखाने का सोचते हैं। एवा उन्हें रोकती है, पर तभी कॉबी नीचे गिर जाता है। एवा भाग कर आती है, उसे हॉस्पिटल ले जाने बोलती है। कॉबी एम्बेरस होता है एंड कहता है, मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं ठीक हूँ। नेक्स्ट डे कॉबी भी एवा की तरह ही आइसक्रीम पिक कर रहा होता है। एवा उसे देख लेती है। वो कहती है, आहा पकड़े गए, तुम्हें तो ये सिली लग रहा था ना। कॉबी कहता है, सिली तो है। एवा कहती है, तो फिर तुम कर क्यों रहे थे? कॉबी कहता है, मैं तो बस ट्राई कर रहा था। आते भी कॉबी से उसके बारे में पूछते हैं तो वो अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है एंड हमें पता चलता है कि कॉबी टाउन एम्बेसडर का ग्रैंडसन है। जब वो वन ईयर का था तभी उसके मॉम डैड की एक कार एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी। वो अपने ग्रैंडफादर मीन्स लोलो के साथ अब्रॉड में रहता है एंड हर समर वेकेशन में अपने कंट्री फिलीपींस आता है।
City boy Kobe and town girl Eva अच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं। एक दिन कॉबी पार्क में खेल रहा होता है, तभी वो एवा को रोते हुए देखता है। रीज़न पूछने पर उसे पता चलता है कि एवा के फेवरेट सेलिब्रिटी कपल का ब्रेकअप हो गया है। कॉबी फिर से उस पर हंसने लगता है। देन एवा को पता चलता है कि कॉबी कल चला जाएगा। कॉबी कहता है, अब तुम फिर से रोने वाली हो क्या? एवा ना बोलती है, बट कॉबी समझ जाता है कि वो अपसेट है। वो कहता है, मैं एंड लोलो हर समय यहाँ आएंगे, सो ये हमेशा के लिए बाय बाय नहीं है, नेक्स्ट समर हम फिर से मिलेंगे। देन वो एवा से पूछता है, तुम कौन सा गाना सुन रही हो? एवा उसे अपना ईयरफोन देती है। दोनों गाना सुनते सुनते गाती भी है। दोनों क्यूटीज की बॉन्डिंग देखकर आइसक्रीम सेलर स्माइल करते हैं। देखते देखते एक साल बीत जाता है। 2006 का समर आ जाता है। कॉबी अपना प्रॉमिस रखता है एंड वापस फिलीपींस आ जाता है। वो पेड़ पर चढ़कर मैंगोस तोड़ता है। एवा कैच करती है। एवा को लग जाता है। कॉबी डर जाता है। कॉबी उसे किस करता है। एवा हंसने लगती है क्योंकि वो तो बस लगने का नाटक कर रही थी। कॉबी कहता है, ये लड़की हमेशा ऐसा करती है। 2007 के समर में फिलीपींस में कुछ इकोनॉमिकल क्राइसिस चल रहे होते हैं। बच्चे बूढ़े सभी एक दूसरे की हेल्प करने में लगे होते हैं। सो एवा कॉबी को उतना टाइम नहीं दे पाती, बट कॉबी को तो बस उसी के साथ टाइम स्पेंड करना था। सो हमारा रिच सिटी बॉय हमारी एवा की हेल्प करने में लग जाता है। अब रिच फैमिली का बंदा है, सो ये सब काम उसके लिए इजी नहीं होता, उसकी हालत ख़राब हो जाती है। क्यूटी एवा उसकी केयर करती है। 2008 के समर में एवा थोड़ी अपसेट होती है। दोनों साथ तो होते हैं बट पहले जैसे उतने बात नहीं करते। एवा कहती है, कॉबी एडिक्टेड हो गया है। नहीं, ड्रग्स की एडिक्शन नहीं, प्ले स्टेशन की एडिक्शन। पूरा दिन बस गेम ही खेलता रहता है, मैं तो इसे दिख ही नहीं रही हूँ। वो फ्रस्ट्रेट होकर चिल्लाने लगती है। कॉबी पूछता है, क्या हुआ? एवा इरिटेट होकर कहती है, कुछ नहीं। वो रियलाइज़ करती है कि कॉबी का उसकी बातों पर ध्यान ही नहीं है। ये गेम तो जैसे उसकी सौतन ही बन गई है। वो गुस्सा हो जाती है। वो कहती है, तुम बहुत एनोइंग हो। वो कहता है, ओए तुम एनोइंग हो। अब ध्यान हटी तो दुर्घटना घटी। कॉबी गेम हार जाता है। वो कहता है, सब तुम्हारी वजह से हुआ, रुको तुमको बताता हूँ। देन दोनों की मस्ती स्टार्ट हो जाती है। मेड कहती है, अरे मैं यहीं पर हूँ, कुछ तो शर्म करो। पर दोनों कहाँ रुकने वाले थे। 2009 का समर दोनों क्यूटीज के लिए सबसे ज़्यादा ख़राब होता है। हर जगह स्वाइन फ्लू फैल रहा था। H one N one virus ने सबको बेहाल कर दिया था। कॉबी एवा को मिलने बुलाता है, बट ममा पार्ट्स ने उसे मिलने से मना किया था। कॉबी कहता है, अरे मैं बीमार नहीं हूँ, मेरा H one N one virus का टेस्ट नेगेटिव आया है, देखो मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ है। तभी वो खांसने लगता है। वो कहता है, मेरी सर्दी खांसी बस कोल्ड की वजह से हुआ है, मुझे स्वाइन फ्लू नहीं हुआ है। एवा उसे रेस्ट करने बोलती है। वो कहता है, जब से आया हूँ बस रेस्ट ही कर रहा हूँ, अब तो समर भी एंड होने आया है। एवा कहती है, प्लीज़ समझो मैं नहीं आ सकती, ममा पार्ट्स ने मना किया है। उतने में ममा पार्ट्स आ जाती है। एवा कॉबी को जाने बोलती है। ममा पार्ट्स कॉबी को देख लेती है एंड कहती है, नीचे उतरो, इन्फेक्शन हो जाएगा। वो विंडो लगा देती है। बेचारा कॉबी जाने लगता है। एवा टेक्स्ट करके बोलती है, सॉरी ना।
तुम्हें बेटर फील करवाने के लिए क्या करूँ? वो रिप्लाई करता है, विंडो ओपन करके वेव करो। एवा विंडो ओपन करती है। कॉबी फ्लाइंग किस सेंड करता है एंड बस यहीं पर यह समर भी एंड हो जाता है। कॉबी वापस चला जाता है। ये बात तो क्लियर है कि दोनों एक दूसरे से लव करते हैं, बट प्रॉब्लम ये है कि दोनों का लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है। वो लोग बस समर में ही मिलते हैं एंड सबसे बड़ी बात 2005 से लेकर अब तक मीन्स 2010 कॉबी ने एवा को गर्लफ्रेंड बनने के लिए प्रपोज नहीं किया है। अब जब दोनों एक दूसरे से लव करते हैं तो प्रपोजल उतना मैटर नहीं करता एंड एवा को भी पहले इस बात से उतना फ़र्क नहीं पड़ता था, बट जब लोग उससे दोनों के रिलेशनशिप के बारे में पूछने लगे तो उसके पास कोई जवाब नहीं होता था। इसी बात की वजह से वो अपसेट हो जाती है। वो चाहती थी कि कॉबी उसे प्रपोज करे ताकि उनके रिलेशनशिप को एक नाम मिल सके एंड टाउन में सभी का मुंह बंद हो जाए। एंड इसी होप में वो कॉबी का वेट करने लगती है। पापा पार्ट्स कहते हैं हर समर्स का यही चलता है, विंडो को घिस घिस के कलर ही चेंज कर दिया है। मम्मा पार्ट्स कहती है ये सब उस समर बॉय की वजह से हो रहा है, समर एंड होने आया है, अभी तक उसकी कोई खबर नहीं। तभी एवा कॉबी को बुके के साथ देखती है। उसे लगता है आज फाइनली कॉबी उसे प्रपोज कर ही देगा, उनके रिलेशनशिप को एक नाम मिल जाएगा और टाउन में सभी का मुंह बंद हो जाएगा। पर तभी उसे पता चलता है कि वो बुके तो मम्मा पार्ट्स ने फ्यूनरल के लिए ऑर्डर किया था, डिलीवरी बॉय ने कॉबी को बस पकड़ा दिया था। एवा एडमिशन लेने कॉलेज जा रही होती है तो कॉबी भी उसके साथ जाता है। वहाँ एवा एड्रिन नाम के एक लड़के से मिलती है। उसे एवा के साथ बात करता देख कॉबी जेलस होता है। एवा का इंटरेस्ट फाइन आर्ट्स में होता है, बट कॉबी के लिए वो इंटरनेशनल स्टडीज लेती है। उसके पेरेंट्स एंड फ्रेंड्स उसे ऐसा करने से मना करते हैं, बट वो किसी की नहीं सुनती। समर एंड होने आया था, सो कॉबी को फिर से अब्रॉड जाना था। जाने से पहले वो एवा को कुछ पूछना चाहता था। सभी को लगता है इस बार तो पक्का प्रपोज करेगा, बट इस बार भी ऐसा कुछ नहीं होता। वो उसे आउट ऑफ टाउन ट्रिप के लिए पूछता है। एवा का जाने का मन तो होता है, बट पेरेंट्स नहीं मानेंगे। कॉबी कहता है कि वो हैंडल कर लेगा। नेक्स्ट डे कॉबी अपने लोलो के साथ एवा के घर आता है। मामा पार्ट्स को लगता है वो लोग एवा की शादी की बात करने आए हैं। वो बोलती है ऐसा नहीं हो सकता, तुम अभी बहुत छोटी हो। एवा कहती है मामा पार्ट्स उन्हें अपनी बात कहने का मौका तो दो, कुछ और भी तो हो सकता है। देन वो सोचती है कि कोबी के लोलो ओल्ड हो गए हैं तो शायद वो अपने लिए कॉफ़ी ऑर्डर करने आए हैं। ग्रैंडपा एवा को कॉबी एंड उनके साथ ट्रिप पर इनवाइट करते हैं। मम्मा पार्ट्स उसे अकेले भेजने से मना कर देती है तो ग्रैंडपा सभी को इनवाइट करते हैं, सभी मान जाते हैं। पापा पार्ट्स कहते हैं by the way new designer coffins आए हैं, आप देखना चाहोगे? आते पार्ट्स कहती है हाँ बहुत अच्छे हैं, एयर टाइट है। मम्मा पार्ट्स कहती है बेस्ट सेलर है, एम्बेसडर, अभी आपकी एज हो गई है, आपको अपने फ्यूचर के लिए प्लान करके रखना चाहिए। Grandpa and Kobe was like यार ये लोग क्या बकवास कर रहे हैं, मरने से पहले अपने लिए कॉफिन कौन चूज करके रखता है। एंड ऊपर से एवा कहती है हम आपको डिस्काउंट भी देंगे। ये सुनने के बाद ग्रैंडपा तो नॉर्मल रिएक्ट करने की कोशिश करते हैं एंड कॉबी तो शॉक्ड होकर बस एवा को देखता रहता है। ट्रिप का दिन आ जाता है, सभी बस में एंजॉय करते हैं। कॉबी एवा से पूछता है ये सॉन्ग याद है?
एवा ऐसा रिएक्ट करती है जैसे कि उसे याद नहीं है। कॉबी बोलता है, कोई बात नहीं, सिर्फ मैं ही हूँ जिसे याद है। फिर वो उसे याद दिलाने जाता है। दोनों साथ में बोलते हैं, प्लाजा समर 2005। कॉबी बस उसे देखता रहता है। वो खुश होता है कि उसे हर एक डिटेल्स याद है। सभी रिजॉर्ट पहुंच जाते हैं। कॉबी पूछता है, कॉलेज लाइफ को लेकर एक्साइटेड हो? एवा कहती है हाँ। देन पूछती है, मैं सोच रही थी अगर मैं इंटरनेशनल स्टडीज़ लूँ तो? कॉबी पूछता है क्यों? वो पूछती है तुम्हें नहीं पसंद? वो कहता है ऐसा कुछ नहीं है, मैं बस तुम्हारे डिसीजन से सरप्राइज्ड हूँ। आई थिंक कि तुम्हें वही सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए जो तुम्हें हैप्पी करता है। एवा पूछती है व्हाट अबाउट यू कॉबी, तुम्हें क्या हैप्पी करता है? कॉबी कहता है तुम। एवा शॉक्ड होकर पूछती है हाँ? वो कहता है तुम। वो ब्लश करती है। कॉबी के ग्रैंडमा की बहुत पहले ही डेथ हो गई थी, तभी लोलो यंग थे, बट उन्होंने फिर से कभी शादी नहीं की। अपनी पूरी लाइफ बस कॉबी एंड काम के पीछे ही बिता दी। बट अब वो डिसाइड करते हैं कि वो अपनी सैड लोनली लाइफ को पीछे छोड़कर बाकी की लाइफ हैप्पीली बिताएंगे। सो अपनी फर्स्ट लव ओफेलिया को ढूंढने का डिसीजन लेते हैं। कॉबी एवा को बताता है कि ओफेलिया को ढूंढने में वो लोलो की हेल्प करना चाहता है एंड उसे नहीं पता कि ओफेलिया को ढूंढने में कितना टाइम लगेगा, एक साल, दो साल या उससे ज़्यादा भी लग सकता है। एवा उसके डिसीजन की रिस्पेक्ट करती है एंड कहती है मैं तुम्हारा वेट करूँगी। पापा पार्ट्स कहते हैं चाहे एवा तुम्हारी स्पेशल फ्रेंड हो या फिर जस्ट फ्रेंड हो, जो भी हो, कभी उसे हर्ट मत करना। कॉबी हाँ बोलता है। लास्ट डे कॉबी एवा से मिलने आता है। एवा रोई जा रही थी। वो कहता है प्लीज़ रो मत, टच में रहने के लिए हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस है, हम वीडियो कॉल कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं। वो फिर भी रोई जा रही थी। वो कहता है अगर तुम ऐसे ही रोती रही तो मैं नहीं जा पाऊँगा। एवा कहती है सोच लो फिर तो मैं नॉन स्टॉप रो सकती हूँ। वो कहता है तो मैं तुम्हें हंसा सकता हूँ। वो गाना गाने लगता है एंड फनी फनी से फेसेस बनाकर उसे हंसाता है। नेक्स्ट डे एवा अपने पेरेंट्स को हेल्प करने एक फ्यूनरल में जाती है। कॉबी के जाने से वो बहुत अपसेट थी। फ्यूनरल की अरेंजमेंट करते करते वो रोई जा रही थी। सभी उसे अजीब तरह से देखने लगते हैं। एक अजनबी इंसान के फ्यूनरल में आकर फैमिली मेम्बर से ज़्यादा रोएगी तो सबको अजीब तो लगेगा ही ना। पापा पार्ट्स कहते हैं सॉरी, ये किसी और बात के लिए रो रही है। दोनों से समझाते हैं कि हार्ड टाइम है, बीत जाएगा, तुम स्टडीज़ में बिजी हो जाओगी, सब भूल जाओगी। एवा का कॉलेज स्टार्ट हो जाता है। वहाँ कॉबी लोलो के साथ ओफेलिया को ढूंढने निकल पड़ता है। उन्हें अलग अलग कंट्रीज में घूमना पड़ता है एंड इस दौरान Kobe and Eva video calls and messages के थ्रू कनेक्टेड रहते हैं। कॉबी एवा को सब अपडेट्स देता है। जैसे जैसे दिन बीतते जाते हैं एवा बिजी हो जाती है। इंटरनेशनल स्टडीज छोड़कर फाइन आर्ट्स ले लेती है एंड यहाँ वो फिर से एड्रिन से मिलती है जिसे वो एडमिशन के टाइम पर मिली थी। दोनों अच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं। बस फ्रेंड्स है और कुछ नहीं। पहले कॉबी जब भी कॉल करता था, मतलब अगर वो आधी रात को भी कॉल करता था तो एवा खुशी खुशी रिसीव करती थी, या तक कि रात रात भर उसके कॉल का वेट भी करती थी। बट अब वेट करना एवा के लिए फ्रस्ट्रेटिंग बन चुका था, क्योंकि ऐसा करते करते उसे तीन साल हो गए थे। आते पास के पूछने पर वो बताती है कि वो मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप से बात कर करके थक चुकी है। उसे तो ये भी नहीं पता कि उनका रिलेशनशिप स्पेशल फ्रेंड के आगे बढ़ेगा भी या नहीं।
वो कॉबी से बात करना कंटिन्यू रखती है बट पहले जैसा इंटरेस्ट नहीं दिखाती। वहाँ लोलो एंड कॉबी को फाइनली ओफिलिया का एड्रेस मिल जाता है। दोनों बहुत खुश होते हैं। यहाँ फिलीपींस में एवा एक आर्ट एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करती है। ऑड्रिन अपने मॉम डैड से एवा को मिलवाता है। दोनों फैमिली एक दूसरे से मिलते हैं। ऑड्रिन के मॉम डैड एवा को कुछ ज़्यादा ही अच्छे से ट्रीट करते हैं तो उसे थोड़ा वियर्ड लगता है। देन ऑड्रिन के आते मीन्स उसकी सिस्टर सबका पिक क्लिक करती है, जिसमें ऑड्रिन एवा के कुछ ज़्यादा ही क्लोज होता है। मेंबर्स को एवा का आर्ट पीस बहुत अच्छा लगता है, सो उसे जापान में वर्कशॉप के लिए scholarship दिया जाता है। इवनिंग में कॉबी एवा को बताता है कि ओफिलिया के बारे में पता चल गया है, वो जापान में है। एवा कहती है जापान? कॉबी कहता है हाँ। एवा उसे अपने आर्ट एग्जीबिशन एंड जापान जाने के बारे में बताती है। कॉबी कहता है ओ फाइनली यूनिवर्स भी हमें मिलाना चाहता है। क्या एवा एंड कॉबी का रिलेशनशिप आगे बढ़ेगा या फिर दोनों हमेशा के लिए स्पेशल फ्रेंड्स बनकर ही रह जाएंगे, ये हमें नेक्स्ट पार्ट में पता चलेगा, जो कि इस मूवी का लास्ट पार्ट भी होगा। सो लास्ट पार्ट मिस मत करना। Thanks for watching.